ये हनुमान जी का सबसे बड़ी प्रतिमा है jakhu मंदिर के पास। दोस्तों अभी हम लोग शिमला में फेमस जाखू मंदिर जो कि हनुमान जी का मंदिर है वहाँ पर अभी हैं। और ये पीछे देख रहे हैं ना, ये पीछे जो है बहुत बड़ा देखिए हनुमान जी की प्रतिमा है, वहीं पर है हम लोग। अभी यहाँ पर क्या क्या है, किस तरह की चीज़ें हैं, वो सब आपको मैं इस वीडियो में दिखाऊंगा, तो जुड़े रहे हमारे साथ वीडियो में। हेलो दोस्तों, हम लोग पहुँच गए हैं शिमला में jakhu temple. ये हनुमान जी का बहुत ही फेमस टेम्पल है। यहाँ पर अभी वहीं पर जा रहे हैं दर्शन करने के लिए jakhu temple में, जो कि हनुमान जी का टेम्पल है। इसके लिए नीचे से चढ़ाई करके आनी पड़ती है। ये ट्रेकिंग पॉइंट है, लगभग लगभग 200 मीटर चढ़ाई करने के बाद ऊपर मंदिर है। ये देखिए बहुत ही बड़ी प्रतिमा है ये, कम से कम इसकी हाइट होगी 100 फीट के आसपास। ये देखिए इनके पैर जो नीचे दिख रहे हैं, कितने बड़े इनके पैर हैं ये। देखिए जो हनुमान जी की सबसे बड़ी प्रतिमा यहाँ पर जाखू मंदिर के पास लगी हुई है। ये जो आप देख रहे हैं दोस्तों, ये लगभग 100 फीट के आसपास की प्रतिमा है, काफ़ी बड़ी प्रतिमा है। और इस समय मैं जाखू मंदिर परिसर में ही हूँ। जो अनुभूति यहाँ पर आके हो रही है इसके बारे में मैं बयान नहीं कर सकता हूँ। सुबह से काफ़ी टेंशन थे, सर दर्द थे, सिद्धार्थ काफ़ी सिद्धार्थ का तबीयत भी ख़राब था, लेकिन अभी बिल्कुल ठीक हो गया यहाँ पर आके हनुमान जी की कृपा से। ये मंदिर जो है हमारे पीछे जो आप देख रहे हैं, ये यहाँ पर हनुमान जी के मंदिर है। चलते हैं अभी मंदिर के अंदर, आप लोगों को मैं दर्शन करवाता हूँ इस मंदिर का।
जा पापा की तरफ जा, तू वहीं जा, जा उधर जा।
चलो जी छोटी भी चलो प्रसाद लो, प्रसाद लो, देवा जल्दी हाथ लो।
बिल्कुल पश्चिम से यहाँ पर लाइट आ रही है, काफ़ी सुंदर लग रहा है यहाँ पर, ये अलौकिक अनुभूति हो रही है इस जगह पे। जाखू मंदिर के पास ये देखिए, ये बाहर का व्यू है, बिल्कुल हिमालय पर्वत यहाँ से साफ साफ दिख रहा है, पहाड़ों पे बर्फ। बच्चे के लिए कुछ प्लेग्राउंड वगैरह बनाया गया है। एक चीज़ तो है कि यहाँ पर आपको बहुत शांति मिलने वाली, बहुत शांति। नीचे बच्चे के लिए कुछ प्लेग्राउंड वगैरह भी बनाया गया है यहाँ पर। बहुत सारे यहाँ पर मंकीज हैं। ये देखिए, इस मंदिर परिसर के पास मैं और सिद्धार्थ, हम दोनों यहाँ पर आधे घंटे से बैठे हैं और मुझे लगता है कि ये शिमला का एक तरह से सबसे बढ़िया एक तरह से स्पॉट की तरफ विकसित भी किया गया है। काफ़ी सारे पर्यटक आज यहाँ पर आए हुए हैं, काफ़ी चहल पहल है यहाँ पर, काफ़ी भीड़ भाड़ है, लेकिन फिर भी यहाँ पर एक अलग ही तरह की शांति की अनुभूति हो रही है।
ये हनुमान जी का मंदिर है। सिद्धार्थ बहुत खुश है और यहाँ पर कुछ पक्षी हैं जो उसको देख के बहुत खुश हो रहा है। और एक चीज़ और कि यहाँ पर बंदर बहुत सारे हैं जो कि बहुत अच्छा भी लग रहा है, होना भी चाहिए। हनुमान जी के मंदिर के पास बंदर है तो और ये शुभ ही माना जाता है। सिद्धार्थ बहुत देर से यहाँ पर इधर उधर खेल रहा है, बहुत खुश है यहाँ पर आके। सुबह से बहुत रो रहा था बट अभी बहुत शांत है यहाँ पर, काफ़ी खुश है वो। कुछ तो बात है, यहाँ पर आते ही इसके सारे टेंशन दूर हो गया है। सुबह से बहुत परेशान था मैं, इतना रो रहा था बच्चा मेरा, बट इस जगह पे आते ही बिल्कुल वो शांत हो गया है, बिल्कुल खुश हो गया है। सिद्धार्थ कहो Jai Hanuman, आ जाओ इधर। तो मुझे लगता है कि भगवान की महिमा तो यहाँ पर है दोस्तों। सिद्धार्थ बिल्कुल खुश हो गया है। सिद्धार्थ कितना मत, सिद्धार्थ, सिद्धार्थ, सिद्धार्थ क्यों रो रहे हो? देखो हनुमान जी ऊपर हैं।